Hello viewers, welcome back to my channel. आज का हमारा ब्लॉग होने वाला है स्टैंडी सी हेयर क्लिप का। तो चलिए अपना ब्लॉग स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आप ये साटन का कपड़ा ले लीजिए, तो थिक साटन आता है ना, आपको वो लेना है। मैं आपको इसकी लंबाई चौड़ाई बता दूं तो देखिए इसकी जो चौड़ाई है ना, मैंने वो साढ़े आठ इंच ली है और इसकी जो लंबाई है वो चौदह इंच है। देन आपको क्या करना है, ये जो बकरम आता है ना, ये बकरम ले लेना है आपको। सबसे पहले हम ये फैब्रिक को उल्टा कर लेंगे। देन जो हम इसके ऊपर ना हम बकरम लगाएंगे। बकरम का जो शाइनी वाला साइड है वो आप नीचे तरफ करिएगा, अच्छे से सेट कर लीजिएगा। देन इसके ऊपर आप प्रेस कर लीजिएगा। प्रेस आप ज़्यादा टेम्परेचर पे मत रखिएगा, नहीं तो उस पर बकरम चिपक जाएगा। देन देखिए इस तरीके से हमने पूरी प्रेस करके इसे रेडी कर लिया है। एक्स्ट्रा में जो बकरम है उसे निकाल के हम अलग कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से हमने बकरम काट के अलग कर दिया है। देन इसे इस तरीके से ऐसे फोल्ड कर लेना है आपको। कोई इसका मेजरमेंट नहीं है, बस जो दोनों पीस है वो आपस में मिल जाए, बस इस तरीके से आपको इसको फोल्ड करना है। देन दूसरी तरफ से भी ऐसे हम इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे। ओके, देन हम क्या करेंगे, इसमें पिन लगाएंगे। जो इस तरह की पिन आती है जो स्टिचिंग में यूज़ होती है, वो पिन लगा लेनी है। अगर आपके पास हो तो ठीक है, नहीं हो तो आप बिना पिन लगाए भी काम कर सकते हैं। बस पिन लगाने में थोड़ा सा कंफर्ट आ जाता है। तो ऐसे दूसरी पिन लगा लेंगे। देन जो लास्ट वाला किनारा है, देखिए तो दो पिन लगाने से जो लास्ट वाला किनारा है ना वो एकदम सही मिल जाता है। तो इस तरीके से इसे मिला के इसमें एक और पिन लगा लेंगे। देन आपको क्या करना है, इस तरीके से बीच की पिन निकालना है और ऐसे इसे दो बराबर भागों में ऐसे डिवाइड कर लेना है। बीच में एक मार्क बना लेना है अच्छे से। तो देखिए बीच का ये मार्क बन गया। देन इसे इस तरीके से एक साइड से फोल्ड करना है, देन दूसरे साइड से फोल्ड कर लेना है। देन क्या करना है, इसको स्टिच कर लेना है। मैंने यहाँ पे पिन लगाई है, फिर स्टिच किया है। आप चाहे तो पिन हटा दी, बिना पिन लगाए भी इसे स्टिच कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने इसे हाथ से स्टिच किया है, आप चाहे तो इसके ऊपर मशीन भी लगा सकते हैं। अब मैं इसे फटाफट स्टिच कर लूँगी। तो देखिए हमने स्टिच कर लिया है। देखिए स्टिच करने के बाद इसकी जो लंबाई है वो 5.7 इंच आ रही है। देन इस तरीके से आपको इसकी ऐसे प्लेट्स बना लेनी है। तो पहला जो हिस्सा है वो अंदर तरफ, बस इस बात का ध्यान रखिए फर्स्ट और लास्ट प्लेट जो है वो अंदर की तरफ होनी चाहिए ताकि उस बो जो है उसका लुक प्रॉपर बन सके। तो देखिए हमारा लुक, बो का लुक प्रॉपर बन गया है। देन इसके ऊपर इस तरीके से हम जो धागा है उसे लपेट देंगे, लास्ट में एक नॉट टाई कर देंगे। ओके, देखिए ये बन चुका है। देन आपको क्या करना है, इस तरीके की जो क्लिप आती है वो लेना है, इसके ऊपर हम ग्लू लगा लेंगे। ओके, और इसकी हमारे बो के पीछे इसे चिपका देंगे। देखिए इस तरीके से ऐसे हम इसे इसके ऊपर फिक्स कर देंगे। देन आपको क्या करना है, एक स्ट्रिप लेनी है। तो इसकी मैं आपको चौड़ाई बता दूं, देखिए इसकी जो चौड़ाई है वो ढाई इंच है। देन इसे इस तरीके से एक साइड से फोल्ड करिएगा, ओके, देन ये दूसरी साइड से फोल्ड करिएगा, देन एक और टाइप साइड से फोल्ड कर लीजिएगा। देन आपको क्या करना है, इस तरीके से ऐसे रखना है, इसे पिन खोलनी है और पिन के ये नीचे डाल लेना है। ओके, देन उसे इसे ऊपर से लेके आना है, इस तरीके से मिलाते हुए लाना है। एक्स्ट्रा में जो फैब्रिक है वो काट के अलग कर देना है। देन आपको क्या करना है, इस कपड़े को अच्छी तरह मिला लेना है। देन स्ट्रिप को ऊपर थोड़ा सा ग्लू लगाना है। देन इसे एक बार फोल्ड कर लेना है। देन एक और बार इसके ऊपर ग्लू लगा के इसको चिपका देना है। मैं इसे चिपकाने के बाद एक और बार स्टिच करूँगी। आप चाहें तो इसे ऐसे ही चिपका के छोड़ सकते हैं। तो देखिए ये हमारी बन गई। देन मैं इसे स्टिच कर लूँगी। देन हम क्या करेंगे, हमारी पिन बन के रेडी हो चुकी है। अब हम इसे डेकोरेट करेंगे। इसको डेकोरेट करने के लिए इस तरीके के मैं तीन साइज़ के जो हाफ बीट्स आते हैं ना, सॉरी हाफ जो पर्ल आते हैं वो यूज़ करूँगी। तो देखिए आपके पास जो भी साइज़ हो वो आप ले सकते हैं। देन हम क्या करेंगे, फैब्रिक ग्लू ग्लू लेंगे जो फैब्रिक वाला आता है वो, और रैंडम इसके जहाँ जहाँ आपको ये हाफ पर्ल लगाने हैं वो ले लेंगे और इसके ऊपर चिपका लेंगे। तो इसका कोई पैटर्न नहीं है, जस्ट रैंडम आपको जैसे लगे छोटे बड़े आप वैसे चिपका लीजिएगा। आप चाहे तो इन्हें एक साइज़ के भी लगा सकते हैं। इसी तरीके से हम दोनों साइड में ये हाफ पर्ल लगा के इसे आधे घंटे ड्राई होने के लिए छोड़ देंगे। तो देखिए इस तरीके से ड्राई होके हमारी ब्यूटीफुल सी हेयर क्लिप बन के तैयार है। अगर ब्लॉग पसंद आया तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। Thank you for watching.